ओम शांति ओम शांति ओम शांति। जब बाबा के हम लोग बनते हैं तो बहुत सारी परिस्थितियों में उलझे रहने से अंदर से कोई बाहर से उलझा हुआ रहता है, कोई अंदर से उलझा हुआ रहता है, और तभी हम लोग भगवान के रास्ते में चलना पसंद करते हैं। बिना उलझा उलझाहट के हम लोग भगवान के पास आना नहीं चाहते, क्योंकि माया का आकर्षण रहता है। हमारे दोनों आंखों पर चश्मा लगा हुआ रहता है कि माया बहुत अच्छी है, मतलब दुनियादारी निभाना, ये सब कुछ करना बहुत अच्छा लगता है। लेकिन जब हमारे जीवन में उलझन आता है ना, तब हमें कोई रास्ता नज़र नहीं आता है, तभी हम लोग भगवान की गोद में आते हैं। और लोग ये भी समझते हैं कि भगवान की गोद में आए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम बहुत बाबा को याद कर रहे हैं, लेकिन परिस्थितियाँ बड़ी रूप में ही रहती हैं। तो उस समय बहुत धैर्यता से काम लेना है, क्योंकि किसी जन्म का हम लोगों का कोई समय पाप बहुत ज़्यादा हुआ है, कोई कम हुआ है। अब इसी समय हम लोग देखिए ना कि दिन भर एक जैसा काटते हैं हम लोग, दिन भर में एक जैसा हम लोग रहते हैं, कभी बहुत खुश रहते हैं, कभी थोड़ा सा उदास रहते हैं, और कभी तो इतना ज़्यादा उदासी बढ़ जाता है कि अंदर बाहर लगता है कि कुछ है ही नहीं, फिर हम कैसे क्या करें, मतलब पूरी तरह से उलझाहट लगता है। तो ये स्थिति तो अभी भी देख सकते हैं। तो वही चीज़ हुआ है हमारे जीवन में कि हम लोग पहले जो तिरसठ जन्मों में हम लोग चले हैं, सतयुग त्रेता नहीं, द्वापर कलयुग से जो हम लोग चले हैं अभी तक, अनेक तरह के पाप पुण्य सब कुछ हुए हैं। जो पाप पुण्य हुए हैं उसका फल है कि भगवान मिला है, और जो पाप है वो परिस्थितियों के रूप में है, वो परिस्थितियों के रूप में है। तो हमें क्या करना चाहिए? हम लोग सोचते हैं कि भगवान का बन गया ना, अब सारा परिस्थिति एकदम क्लीन हो जाएगा, एकदम साफ सुथरा में हम लोग चलेंगे, बाबा बाबा करेंगे, सब कुछ श्रीमत पर चलेंगे, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन वो चुकतू होगा ही होगा, चाहे आप हंस के करें चाहे रो के करें। तो भगवान फिर क्या करता है? सवाल सबके मन में आता है। भगवान करता है आपको शक्तिशाली बना देता है। भगवान दुख में भी दुखी होने नहीं देता है। दुख तो है लेकिन दुखी होने नहीं देता है। ये है उसका चमत्कार। दुख दूर नहीं करता है। आपका जब मन शांत होगा ना तो समाधान भी खुद नि, निकल जाएगा स्थिरता से। अभी एक भाई का अनुभव सुन पढ़ रहे थे, वो भाई नौकरी कर रहे थे, नौकरी कर रहे थे, अचानक नौकरी छूट गया। नौकरी छूट जाने के बाद घर पैसा आने का कोई चांस कहीं से नहीं रह रहा था तो कुछ पैसा बैंक में जमा था। वो पैसा सोचे ब्याज से घर चला रहे थे, माँ बाप था, जो भी परिवार थे, उसका घर खर्ची चला रहे थे। लेकिन ब्याज बहुत थोड़ा, क्योंकि ज़्यादा पैसा जमा नहीं था तो थोड़ा पैसा में चलता था। तो उनके अंदर विचार आया कि क्यों ना हम ये पैसा किसी बिजनेसमैन को दे दें और वो इन्वेस्ट करेंगे, वो अपना बिज़नेस में लगाएगा और उसके बाद वो ब्याज देगा। तो थोड़ा सा ज़्यादा ब्याज पर वो बैंक से निकाल लिया और किसी बिजनेसमैन को दे दिए। अब कुछ ही दिन में क्या हुआ, देखिए, किस्मत खराब होता है ना तो चारों तरफ़ से होता है। जैसे ही दिए पैसा, कुछ ही समय में वो व्यक्ति ही मर गया, जो बिजनेसमैन था, वो पैसा भी डूब गया, वो पैसा भी डूब गया। अब चारों तरफ़ से रास्ता एकदम बंद। तभी उसी समय उनको ज्ञान मिला परमात्मा का। और वो ज्ञान मिला तो गए बाबा के सामने योग लगाने लगे, जो धारणा था करने लगे। तो वो सबसे पहला काम क्या किए? कि समेटे बुद्धि को कि मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ, बस मैं एक पार्ट बजा रहा हूँ, ये सब जिम्मेवारी का बोझ लेकर मुझे नहीं चलना है। का करते हुए भी हल्कापन रहना है। सब कुछ बाबा को रोज समर्पण करने लगे। अपने को डिप्रेशन, वैसा स्थिति में लोग डिप्रेशन में चला जाता है, क्या करें, इधर भी उलझ उलझ गया, इधर भी उलझ गया है। तो देखिए वो अपना ही बता रहे हैं। उन्होंने मन को सभी भारी परिस्थितियों से हटाकर सारा ध्यान बाबा पर लगाया। जितना सारा परिस्थिति आ रहा था तो सब परिस्थिति से हटा लिए कि अब कुछ नहीं सोचना है बाबा, जो मेरा आज का काम है करेंगे, नहीं होगा हम तुमको समर्पण, तुम हमको रास्ता दिखाओ, अब कैसे करना है। दूसरा उन्होंने काम किया कि अपने मन को भगवान की याद में लगा दिया। उसके बाद उन्होंने देह देह के सभी मित्र संबंधियों की एक्स्ट्रा और फालतू कर्मों से बुद्धि योग हटा लिया। कोई जिम्मेवारी मेरा नहीं है, सब कुछ बाबा का है। हम जो कर्म कर रहे हैं बस वो कर्म करते चले जाए, क्या हो रहा है बस उसका बाबा को समर्पण करके जितना हो रहा उतना हम करेंगे, लेकिन भारी होकर अब नहीं करेंगे। ये चीज उनके अंदर आया। मैं एक आत्मा हूँ, तो जब धारणा करने लगे तो उनकी आवश्यकताएँ कम होने लगी। जैसे पहले होता है, हम लोग अपनी आवश्यकता को देखें, पहले कितना खर्च करते थे, बहुत ज्यादा होता था, तो वो भी वैसे ही खर्च करते थे, लेकिन आवश्यकताओं को कम करने लगे। योग युक्त हो गए तो जो है उसी में संतुष्ट रहना शुरू कर दिए कि जितना है उतना ही में खुश, कल का चिंता नहीं करना है कि कल क्या होगा कैसे होगा, नहीं। ऐसा सोचा कि पांच हजार वर्ष पहले भी मैंने इन परिस्थितियों का सामना किया है, इस बार भी मुझे करना है और मैं विजयी आत्मा हूँ। इस तरह से मतलब अनेक तरह के विचारों को अपने अंदर जमा करने लगे मेडिटेशन में। जब भी योग लगाते थे बाबा से तो ये सब विचार करते थे कि बाबा बताए हैं कि हम लोग विजयी आत्मा हैं और ये परिस्थितियां ही हमें विजयी बनाती हैं। आज झांसी की रानी का नाम लिया जाता है, क्यों लिया जाता है?
बिना परिस्थितियों को पार किए हुए लिया जाता है। उनके पास सहजता से सब कुछ आने लगा, राजा लोग आया, हार मानता चला गया, वैसे कोई उनको रानी मानता क्या? नहीं माना। मेवाड़ की राजकुमारी थी मीराबाई, तो मीराबाई भी कृष्ण की भक्ति की, वो युद्ध क्षेत्र में थी, बाहरी युद्ध में, वो बाहरी युद्ध में थी झांसी की रानी। और मीराबाई जो थी कृष्ण की प्रेम दीवानी थी, क्या उनको नहीं झेलना पड़ा परिस्थितियों का? अच्छा करती थी और थोड़ा सा कुछ गलत होता था ना तो सब गांव वाला बोलता था तुम्हारे कारण हुआ, जबकि वो गांव वालों के लिए अच्छा करती थी, और फिर भी गांव वाले उसको पत्थर मारते थे, उल्टा पुल्टा निंदा करते थे बहुत, ये तो ऐसी है वैसी है। और फिर कृष्ण के आगे रोती थी, क्यों इतना दुख है, अपने लिए नहीं गांव वालों के लिए बोलती थी वो कि लोगों का दुख कितना क्यों बढ़ जाता है कान्हा, सो आओ तुम ठीक करने। फिर तुरंत मदद मिलता था और फिर ठीक हो जाता था। तो बिना परिस्थितियों के कोई आगे बढ़ा है आज तक? तो भगवान क्या करता है, शक्ति देता है, रास्ता बताता है। समाधान तो हमें करना होगा, समाधान हमें करना होगा, लेकिन एकाग्रता से पहले बुद्धि को स्थिर करेंगे तभी वो समाधान दिखता है। जब हम उलझ जाएंगे ना तो नहीं। तो कभी-कभी परिस्थितियों में भी रहते हम लोगों को एकदम एकांतवासी बन जाना चाहिए कि क्या करना चाहिए। अपने अंदर की योग की शक्ति को चारों तरफ से समेट कर एकाग्र करते चले कि कुछ नहीं, मैं एक आत्मा हूँ और कुछ नहीं, मुझे सबसे बुद्धि योग समेट लेना है। तो वो व्यक्ति भी वही किया कि सारे संबंधियों से बुद्धि योग समेटा। बुद्धि योग समेटने का मतलब ये नहीं कि हम जिम्मेवारी छोड़ दिए, कहने का मतलब जो चिंता कर रहे हैं ना कि उसका क्या होगा उसका क्या होगा, कुछ नहीं, हम बोले करें, उसके बाद डिटैच हो जाए, भारीपन नहीं, चलो ठीक है कर रहे हैं, समेट लिए बुद्धि को, जितना है उतना ही में हम करेंगे। मेरे पास औकात है हजार रुपया का और हम किसी को देखकर दो हजार का पैर पसार लें तो काम होगा? वो चिंता का विषय बन जाएगा। जब भी हमारे पास हजार रुपया हो तो हम कितना का खर्च के लिए सोचे, हमेशा पाँच सौ का सोचे, पाँच सौ का सोचे। क्यों? क्योंकि खर्च ऐसा होता है ना कि आप पाँच सौ का पैर बढ़ाएंगे, आठ सौ अपने आप पहुंच जाता है। पहुंचता है कि नहीं? तो अगर आप हजार का पांव पसार देंगे तो आपको चिंता होगा कि नहीं? तो ये बहुत युक्ति युक्त ढंग से हमें चलना होगा। जैसे बोलते हैं ना कि सीधा रास्ता में तो आप दौड़ के चल सकते हैं, लेकिन जब ऊंचाई में चढ़ते हैं ना तो संभल कर दौड़ दौड़ेंगे तो चलेगा, गिर जाएंगे, गिर जाएंगे। तो ये सब सोच के हम लोगों को बाबा बोलता है बच्चे त्रिकालदर्शी बन के सोचो। कोई भी परिस्थिति कब बड़ा रूप लेता है, जब हम पहले से सोचे हुए नहीं रहते।
कि ये काम भी हो जाएगा। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि सब कुछ हम सोचे हुए हैं तो भी कुछ अनजान परिस्थिति भी आ जाता है। तो इसीलिए ना बोला जा रहा कि हज़ार रुपया है तो आप पाँच सौ का ही सोच के चलें। तो अनजान परिस्थिति भी उसमें मेकअप किया जा सकता है ना कि है, चलो मेकअप कर लेंगे। तो बड़ा युक्ति युक्त होकर चल चलना हमें अपने जीवन में। और हल्के होकर सबसे बड़ा बात है, हल्के होकर चलना है। समाधान करते हुए भी हल्का, लेकिन जो त्रिकालदर्शी बनकर नहीं चलता है ना, वो उलझ जाता है चारों तरफ़ की उलझनों में, क्योंकि वो तो उतना पाँव पसार लिया, तेते पाँव पसार लिए, जेते लांबी सौर। मतलब
जितना लंबा सवाल है उतना पैर फंसा
जितना पैर चादर है उतना ही पैर पसारे, उससे ज़्यादा पसारेंगे तो पैर बाहर निकल जाएगा, चादर छोटा पड़ जाएगा। हम बोलेंगे कि चादर ही छोटा है, चादर छोटा नहीं है, आप पैर लंबा कर रहे हैं, या तो फिर चादर ही छोटा है, तो जितना छोटा चादर उतना ही पैर पसारे। तो ये सारा कुछ हम लोगों को बहुत सोच समझ के कोई भी कार्य करना होगा। हम लोगों को ये नहीं भगवान भरोसे कर दिए और हो जाएगा। भगवान भरोसे करना है तो उसके लिए पहले से रूपरेखा तैयार करना होता है ना कि हाँ ये इतना खर्च, जैसे अभी हम लोग किए ज्योतिर्लिंग मेला, तो ज्योतिर्लिंग मेला के लिए सारा रूपरेखा ना पहले से तैयार था मेरे अंदर। बोलते थे ना कि इतना खर्च होगा, इतना खर्च होगा, किसी पर किसी पर भार डाला गया कि आप इतना ही दीजिए, आप इतना दीजिए, किसी पे भार डाला गया? नहीं भार डाला गया, किसी पे नहीं, किसी को भारी नहीं किया गया, जबकि खर्च बढ़ता जा रहा था, क्योंकि सोच के ही पहले चले थे कि इतना होगा, और उतना हम सोचे थे कि बाबा उतना देगा ही देगा, जब बाबा दिया है संकल्प उतना देगा। तो ये सारा कुछ पहले बाबा कहता है ना, हर चीज पहले रूपरेखा तैयार। अब ऐसा भी नहीं कि मतलब का पाँव ही ना बढ़ाएँ, देखिए कि कितना औकात है उसके अनुसार हम करेंगे। देखिए आ रहा है, जब भी आने लगे तो फिर वो काम कर लिया जाएगा, नहीं तो उतना ही में हम कर लेंगे। काम कम में भी तो हो सकता है ना कोई भी काम। जैसे कि अचानक पैसा आ गया तो चलो ठीक है, जो 200 का कंबल लेने का है वो चलो 400 का हम ले लेंगे, लेकिन पहले तो लक्ष्य लेंगे हम दो ही सौ का कंबल का ना, कि हमको 200 का कंबल लेना है। तो ये सारा कुछ हम लोग जब सोच समझ के करेंगे, परिस्थिति बड़ा नहीं होता है, बड़े हम होते हैं। लेकिन क्या होता है कि हम लोग परिस्थिति को आंकते नहीं है कि कितना बड़ा परिस्थिति हो सकता है, और हमें समझ कर चलना है। बोलते हैं ना कि जब कम है बहुत फूक फूक कर कदम रखना पड़ता है, मतलब एक एक रुपया को समझ कर यूज करना पड़ता है कि कैसे होगा। आ, हम लोगों को सब कुछ देखना ना, इधर भी देखना उधर भी देखना, हम सारा खर्च कर देंगे तो कैसे होगा। तो इसीलिए बहुत सोच समझ के करना पड़ता है। और फिर भी लेकिन अभी क्या है, अंतिम समय है तो इसमें भी परिस्थिति आता है, कि आप सोच भी रहे ना, लेकिन अगर आपका परिस्थिति आने का है तो वो भी आएगा। जैसे कि ब्रह्मा बाबा का खाने पीने में बोलते ना कि काजू पिस्ता बादाम खिलाया, सभी बच्चों को पालना दिया बहुत, लेकिन वो सदा हल्का, जब खिला भी रहा था बाबा खिला रहा, कभी नहीं सोचा कि हम खिला रहे, तो हल्का रहा। लेकिन जब बेगरी पार्ट आया तो बेगरी पार्ट में तो बोल सकता था कि बाबा हम इतना किए तो हमको, लेकिन नहीं, जब वो पहले सौंप दिया कि बाबा ये आप करवा रहे हैं तो बाद में कैसे इल्जाम लगाएगा। तो इसीलिए जब बेगरी पार्ट आया तो जानते माड़ भात खाना, दाल चावल खाना बहुत मुश्किल था, बहुत मुश्किल था, मुश्किल था, परिस्थिति लग रहा था। बाबा तो देख रहा था, परीक्षा ले रहा था कि कौन कच्चा है कौन पक्का है। अच्छे समय में तो सब अच्छे चलते हैं, बुरे समय में देखा जाता है कि कितना निश्चय है भगवान पर। तो हम क्या करें कि जब परिस्थिति आए थोड़ा समेट ले अपने आप, चारों तरफ से बुद्धियोग समेट ले कि मेरा कुछ नहीं है बाबा, सब कुछ तेरा है, जितना हो सकता उतना हम तो कर रहे हैं, आगे तुम संभालो। एकदम निश्चिंत हो जाना है कि बाबा का काम है, बाबा करेगा। तो जब हम समेटेंगे और फिर देखेंगे कि सब कुछ अच्छा हो रहा, फिर विस्तार करेंगे, बाबा खुद रास्ता बढ़ा देगा। अभी देखिए जैसे नदी बहती है तो कहीं तो एकदम सर, एकदम सरे निकल जाती है, पूरा पानी निकल जाता है, एकदम एकदम सीधा रास्ता मिलता है, निकल जाती है पानी। कहीं कहीं उसको एक छेद मिलता है, एक छेद मिलता है, लेकिन पानी क्या करती है, धीरे धीरे रिश्ते जाती है, धीरे धीरे रिश्ते जाती है पानी, और पता चलता पूरा पानी फिर उसी छेद से बाहर निकल गई, फिर उसको रास्ता मिल गया। लेकिन वो धैर्य रखी ना नदी, <clears throat> नदी धैर्य रखी कि नहीं हमको यही छेद से निकलना है। धीरे धीरे कहाँ वो एक साथ बहती है और कहाँ छेद से धीरे धीरे निकल रही है। तो उसी तरह जब हमारे पास परिस्थिति आता है तो हमें कभी-कभी महसूस होता है कि हम अभी बहुत धीरे चल रहे हैं, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, ये महसूसता होता है। लेकिन ये महसूसता भी नहीं हो सकता है कि अभी धीरे धीरे चल रहा है, आगे का रास्ता और साफ मिल जाएगा। हम बस निकलने का कोशिश करें, बस धीरे धीरे ही सही, लेकिन निकलने का कोशिश, हाई फाई में नहीं जाए <clears throat> कि ऐसा नहीं है। अभी देखिए नदी अगर छेद को ना देख के <clears throat> अगर बोले कि हम बाढ़ ले आते हैं, तो बाढ़ से वो बद्दुआ के हकदार बनेगी कि दुआ के? <clears throat> बद्दुआ के हकदार बनेगी कि बाढ़ आ गया, बाढ़ आ गया, कितनों का जान माल सब कुछ नुकसान कर देगी। तो वैसे नदी को कोई पूजेगा?
नहीं।
नहीं पूजेगा। तो इसीलिए बहुत धैर्यता, कहीं पर धैर्यता, गंभीरता, दूरदर्शिता, ये सारे गुणों को हमको देखते हुए इस जिंदगी को देना है। क्योंकि ये संगम युग ना सारे गुणों को बाबा आया भरने के लिए हमारे अंदर।
अगर ये लोग सोचते हैं कि भगवान से मिले तो सारा सुख मिलने लगेगा, चमत्कार हो जाएगा। बाबा यहाँ चमत्कार बार बार कहता है, बाबा हम चमत्कार करने नहीं आए हैं, हम तो पढ़ाने आए हैं। तो सारा गुण का परीक्षा तो लेगा ना बाबा कि देखते ही इसके अंदर कितना धैर्यता है। सुख में धैर्यता का पहचान थोड़ी होगा, सुख में धैर्यता का थोड़ी होगा, उसमें तो सब कुछ कर रहे हैं। दुख में धैर्यता का पहचान होता है, दुख में आपकी गंभीरता का पहचान होता है, दूरदर्शिता का पहचान दुख में होता है, सारे गुणों की पहचान दुख में होती है, सुख में नहीं। सुख में पहचान क्या है? सुख में आपका परीक्षा क्या होता है? सुख में आपका परीक्षा है कि कितना आप समर्पण करके चलते हैं, कि सुख के में भी डूब नहीं जाना है। सुख भी आया बहुत, हम बहुत ज्यादा करने लगे, तो ये भी क्या है, डूब जाना हुआ। हम सुख में भी सुख को एक्सेप्ट ना करें, ये है वहां परीक्षा कि हम सुख को एक्सेप्ट ना करें। कर रहे हैं सब कुछ, अंदर से बोले नहीं मैं आत्मा हूं, मुझे इतना ज्यादा भागना नहीं है सुख के पीछे भी, उसको भी बाबा के आगे समर्पण और ज्यादा अच्छे से लगा दे। तो ये है सुख की परीक्षा और वो है दुख की परीक्षा। और दोनों में जो पास होता है वही फिर महाराजा महारानी के तख्त पर बैठता है, क्योंकि अगर हिल जाएगा तो बाबा उसको तख्त पे थोड़ी बैठने देगा, बोलेगा कि जो हम छोड़ कर जाएंगे कहीं पूरा युगे खराब ना कर दे। बाबा बहुत बहुत परख परख कर बच्चों को तैयार कर रहा है। तैतीस करोड़ बच्चा बाबा का आठ साढ़े आठ सौ करोड़ों में श्रेष्ठ है, और साढ़े आठ सौ करोड़ में तैतीस करोड़ श्रेष्ठ है। उसके बाद तैतीस करोड़ में नौ लाख श्रेष्ठ है। बहुत चुन चुन के बाबा चुन रहा है, और चुन चुन के बाबा को चुनने की जरूरत ही नहीं पड़ता। वास्तव में हम लोग अपनी क्वालिटी से बाबा के आगे अपना रिजल्ट रख देते हैं कि हम नहीं कर पा रहे हैं। हम ऐसे दूरदर्शिता, ये बहुत जरूरी चीज है, दूरदर्शिता। अगर ये गुण आया सबके अंदर ना, तो बहुत सोच समझ के कोई भी कदम बढ़ाएगा कि आगे क्या करना चाहिए, वो बहुत सोच समझ के करेगा। तो देखिए नौ लाख से भी श्रेष्ठ फिर सोलह हजार एक सौ आठ है, और सोलह हजार एक सौ आठ से भी श्रेष्ठ एक सौ आठ है, और एक सौ आठ से श्रेष्ठ आठ का माला है, आठ का माला है। सोचिए कितना छाटा गया, साढ़े आठ सौ करोड़ से तैतीस करोड़, तैतीस करोड़ से नौ लाख, नौ लाख से सोलह हजार, और सोलह हजार से एक सौ आठ, कितना का डिफरेंस हो गया ना। तो ये सब परख है। बाबा थोड़ी बोल रहा है कि आप बहुत अच्छे हैं, आप बहुत अच्छे हैं और सबको चुन लिया, ऐसा नहीं है। हमारी क्वालिटी से बाबा चुन रहा है कि हम किस क्वालिटी के हैं। बाबा ज्ञान सबको दे रहा, सब एक जैसा क्यों नहीं चल पा रहा है? भगवान ज्ञान दे रहा है, हम क्या सर्व समर्पण किए? अपने अंदर रिजल्ट आता है कि हम नहीं कर पा रहे हैं।
अपने अंदर ही रिज़ल्ट हम देते हैं। बाहर से बोलते हैं हम सब कुछ अच्छा कर रहे हैं। क्या हम सर्व समर्पण किए? कितना हम समर्पण करके बाबा के यज्ञ के लिए सब कुछ कर रहे हैं। क्या दो बात बर्दाश्त करके भी बाबा के यज्ञ में हम बहुत अच्छे से चल रहे हैं? गरीबी आए, पैसों का जिल्लत आ जाए, कि फिर बहुत सारा परिस्थिति आ जाए तो भी क्या हम विश्वास रखते हैं कि भगवान हमको मेरे साथ है? सोचते हैं कि भगवान तुम क्या कर रहे हो? हम तो इतना सब कुछ करें, उलाहना दे देते हैं हम लोग। यही परीक्षा का समय था, उलाहना दिए, माना खत्म। यही उलाहना नहीं देना ही शक्ति है, उलाहना देना कमज़ोर की पहचान है। तो ये परख बहुत बहुत मतलब एकदम बोलते हैं ना गुप्त है, क्योंकि हम लोग बाहर से किसी को बोल सकते हैं ये अच्छा है ये खराब है। बाहर बाबा तो अंदर की परख देख रहा है कि हमारे अंदर कितना अच्छा संकल्प चल रहा है, हमारे अंदर के संकल्पों के पीछे भाव क्या रह रहा है, ये सब चेक कर रहा है बाबा। तो बहुत धैर्यता से हम लोगों को कोई भी कर्म करना, त्रिकालदर्शी बनकर कर्म करना। कर्म तो सभी कोई कर रहा है। एक व्यक्ति था, जी रहा है, बहुत अच्छे से जी रहा है, कमा रहा खा रहा। दूसरा उसको व्यक्ति क्या बोलता है ना कि कुत्ता बिल्ली भी ऐसे जी लेता है, ऐसे जीना कुत्ता बिल्ली भी, वो कमेंट पास किया। वो व्यक्ति बोला कि हमको कुत्ता बिल्ली बना दिया, क्या हम ऐसा हैं? अरे उसकी बातों में क्या जीना कि वो कुत्ता बिल्ली, उसका मन का स्थिति है, मन का विचार है। हम क्या करें, कुछ करके हम ठान लें और कि हम शेर शेरनी, कुत्ता बिल्ली नहीं, हमको शेर शेरनी बन के दिखाना। ये तो हमको जगाया कि साधारण जीना तो एक कुत्ते बिल्ली जैसा हुआ, ये तो जगाया हमको, उसके उसके विचार को हम ताकत बना लें कि हमको वो जगा दिया कि तुम कुत्ते बिल्ली जैसे हो। हम कुछ ऐसा करने का ठान लें कि जो वो खुद कहे कि आपके जैसा हम नहीं कर पाएँगे, आप बहुत अच्छा कर लिए। लेकिन हम लोग क्या करते हैं ना कि जो बोल दिया ना उसी से रिश्ता तोड़ देते हैं। ये ऐसे कैसे बोल सकता है, तो रिश्ता तोड़ देते। हमें रिश्ता नहीं तोड़ना है, उसके विचारों को भी ताकत बना लेना है। और ये गुप्त काम हो सकता है। हम बोलते रहे, बोलते ना जो गरजता है वो बरसता नहीं, और जो बरसता है वो गरजता नहीं। तो हम क्या करते हैं कि गरज तो देते हैं उस पर, किसी भी कोई भी व्यक्ति कुछ बोला तो हम उस पर गरज देते हैं, ऐसा वैसा सब कुछ बोल देते हैं, लेकिन उसका असर वो ले या ना ले, लेकिन हम जो गरजे हैं ना उसका असर हमारे ऊपर पड़ता है कि नहीं, हम डिस्टर्ब होते हैं कि नहीं? क्या हो गया उससे, रिजल्ट अच्छा हो गया। जो शब्द वो पहले बोल चुका है कि आप कुत्ते बिल्ली जैसा जी रहे हो, वो शब्द वापस चला जाता है कि वो रह गया।
रह गया ना, वो तो बोल चुका है, उसको वापस लिया जा सकता है। अगर वो माफ़ी भी मांग ले कि अच्छा ठीक है, हमको माफ़ कर दीजिए, देख रहा है कि आपका स्थिति गड़बड़ हो रहा बहुत ज़्यादा, वो माफ़ी भी मांग ले, लेकिन आपके मन ने उसको स्वीकार कर लिया। अब आप जब भी बैठेंगे ना, वो ऐसे कैसे बोल सकता है, क्या हम कुत्ते बिल्ली जैसा जी रहे हैं? आता है कि नहीं ऐसा? हा? तो ये बहुत सूक्ष्मता से हमें चलना है कि हमें क्या लेना है, क्या नहीं लेना है। कभी कभी बुरे विचारों में भी हमारा अच्छा भाग्य छुपा हुआ है, लेकिन हम अच्छे भाग्य को तो देख नहीं पाते हैं। हम बुरे विचारों को पकड़कर सबसे टेंशन कर देते हैं। हमें रिश्ता तोड़ने के लिए नहीं कहा गया है। बाबा कभी कभी कड़वी दवाई भी दिलवाता है तो बाबा नहीं देता है, लोगों से, परिस्थितियों से दिलवाता है कड़वी दवाई, और ये कड़वी दवाई ही बड़ी बड़ी बीमारियों को ठीक कर देता है। कभी कभी बड़ी बड़ी परिस्थितियां हमें बहुत मजबूत कर देती हैं। कुछ समय के बाद उसका रिजल्ट आता है कि हाँ, इससे बहुत कुछ मेरे अंदर बदलाव आया परिस्थितियों से। ये महसूस हुआ है कि नहीं कभी कि बड़ी बड़ी परिस्थितियां में बहुत सारा चीज सिखा कर गई है, बहुत कुछ सिखाई है। हम्म? जब हम ही लोग अपना प्रैक्टिकल लेना, घर में जब सुकुमार जैसे रहते थे, इकलौती बेटी थे तो कुछ नहीं करते थे, लेकिन जब ससुराल आए, इतना बड़ा फैमिली कि करना पड़ रहा था, तो यहाँ तो हर बात में डांटा गया, यहाँ ऐसे नहीं, गलती होगा ही ना, क्योंकि कभी किए ही नहीं थे, हर बात में गलती होता था। और सब लोग बोलते थे ऐसे नहीं कर रही है, वैसे नहीं कर रही, मन डिप्रेस्ड। फिर बोलते थे नहीं और अच्छा करना, मतलब एक था उस समय बाबा का शक्ति था, हो सकता पिछले जन्म का कोई पुण्य होगा कि टेंशन भी लेते थे, लेकिन फिर सोचते थे और अच्छा करना है, और अच्छा करना है, और उसका प्रभाव नहीं पड़ता था। लेकिन बहुत कुछ सीखे बड़े परिवार में। देखिए वहां तो सुकुमारी में चला गया, क्या सीखे वहां पर? सुकुमारी में क्या सीखे? कुछ नहीं। यहाँ जब आए, इतने सारे परिवार को छोड़ कुछ बात बोल दिए थोड़ा सा, वो गुस्सा के बैठ गया, होता है कि नहीं? अब उसको जाके मनाओ तो अटेंशन गया कि मुझे ऐसे शब्द यूज ही नहीं करना जिससे बात बढ़ जाए। आया ना अटेंशन, ऐसा बात ही नहीं बोलना है। फिर काम के प्रति भी ऐसा आया, अगर सोचे थे कि हम मेरा बड़ाई होगा ज्यादा काम कर लें, और उस शिकायत आ गया, तो शरीर भी थका मन भी थक गया, लो इतना किए तो कुछ नहीं। उसमें भी युक्ति रचना शुरू किए कि नहीं कैसे काम करना है कि मेरा शरीर भी ठीक रहे और परिवार भी खुश रहे। बहुत कुछ परिस्थितियां सिखाती हैं। और ये चीज बाबा हम लोगों को तरासा है, इसलिए हम कभी भी परिवार वालों को दोष नहीं देते, कभी भी नहीं, आज तक नहीं कि मेरे परिवार में क्या बहुत अच्छा हमको तरासा गया। और आज अगर हम निमित्त यहाँ बने हैं, बाबा बनाया है ना, तो इसका पहले से तैयारी बाबा करवा रहा था। देखिए सब कुछ भरपूर, पैसों से सब चीज से भरपूर था, लेकिन खाने बिना तरस जाते थे परिवार में।
तो तरस जाते थे लोग, हमको ताना देता था, जिसको काजू किशमिश भरा हुआ है वो खाने के लिए तरस रही परिस्थिति था कि क्योंकि मेरा खाने का था बहुत ज़्यादा शौक, बहुत ज़्यादा, तो बाबा तो संयमित करेगा ना हमको, नियंत्रित तो करेगा ना, कितना ज़्यादा सब। आप देखिए जब नियंत्रित कर लिए अपने आप को, आज सब कुछ मिलने लगा, तो आज भी वो नियंत्रण का पावर आ गया, मिल रहा है सब कुछ। लोग बाहर वाले ताना देते थे, अरे झूठ बोलती है, बदनाम कर रही है, इसको तो सब कुछ मिलता है। तो कभी-कभी परिस्थितियां विकराल रूप लेकर आएंगी, आपको धैर्यता से उससे निकलना पड़ेगा, समझ के निकलना पड़ेगा, थोड़ा धैर्य रखना पड़ेगा। तो आप निकलेंगे जब, तो बहुत सारा अनुभव लेकर निकलेंगे, शक्तियों को जमा करके निकलेंगे। इसलिए कभी भी परिस्थितियों को दोष ना दें, लोगों को दोष ना दें, किसी को दोष ना दें, धैर्यता से चले। ओम शांति।